हेलो बच्चों, आज हम direct Indirect का part 8 सीखेंगे, ठीक है। और जो, अ, direct Indirect नया सीखना शुरू करें वो पहले पार्ट 1 से देखना शुरू करें, ठीक है। So we start. The old woman said alas I can not walk now. इसमें आज हम Exclamatory Sentences जिसमें कि साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगता है, ठीक है, ये साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन कहते हैं इसको, ये लगता है तो, और ये Exclamatory Sentences हमारी फीलिंग्स को बारे को दिखाता है, ठीक है ना। Exclamatory Sentences मतलब जिसमें हम ऐसे सेंटेंसेस जिसमें हम अपनी फीलिंग्स वर्ड्स के द्वारा शो करते हैं, ठीक है। So we start. The old woman said alas I can not walk now, ठीक है ना। This is our reported speech. हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर होता है वो पूरा रिपोर्टेड स्पीच कहलाती है, और बाहर जो होता है वर्ब होता है वो रिपोर्टिंग वर्ब कहलाता है, जो कि पास्ट टेंस में है, यानी कि अंदर चेंज आएगा। अच्छा, ये बत-, बताना चाहती हूँ कि ये जो वर्ड एलास है, ए एल ए एस, ठीक है, ये वर्ड एलास है और इसके बाद साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया हुआ है, ये वर्ड जो है दुख को प्रकट करता है, ठीक है ना, सौरो को प्रकट करता है। सो, अगर हम इसका इनडायरेक्ट बनाना होगा, द ओल्ड वुमेन सेड, तो हम लोग लिखेंगे द ओल्ड वुमेन, है ना, इस एलास को और सेड को मिला के हम कहेंगे एक्सक्लेम्ड विथ सॉरो। हमने भी जैसा अभी डिस्कस किया था कि एलास वर्ड सॉरो, सॉरो माने होता है दुख, ग्रीफ को प्रकट करता है, तो हम इस सेड और एलास को मिला के लिखेंगे एक्सक्लेम्ड विथ सॉरो, अगर एलास दिया है सेंटेंस में तो। और नो, उसके बाद जैसे नॉर्मल होता है, the old woman said I can not walk now, कि मैं अब और नहीं चल सकती। तो ये बात जब तीसरा चौथे को बोलेगा the old woman exclaimed with sorrow that she can का कुड हो जाएगा, पास्ट टेंस में बदलना है क्योंकि यहाँ पर पास्ट टेंस था वर्ब, यानी कि पास्ट टेंस में, तो कैन का could, then she could not walk, और इनडायरेक्ट बताते समय नाउ का देन हो जाता है, ठीक है, इस टाइप से चेंज होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, the player said hurrah, then sign of exclamation, इससे हम पहचानेंगे कि Exclamatory Sentence है, we have won the match, ठीक है। तो this is our reported speech, ठीक है, और ये हमारा सेट रिपोर्टिंग वर्ब है जो कि पास्ट टेंस में, यानी कि अंदर चेंज आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर सेड और हुर्रा इस दोनों को मिला के हम लिखेंगे इनडायरेक्ट बनाते समय the players क्राइड आउट चिल्लाए, क्राइड आउट विद जॉय, है ना, विद जॉय, क्योंकि सेंटेंस में आ गया we have won the match, कि हम मैच जीत गए हैं, तो वो सब एक साथ चिल्लाए, तो चिल्लाने को क्या कहते हैं, cried out, cried out with joy. Hurrah जो है जॉय को प्रकट करता है, आनंद को, ठीक है, जो जीतने पे जो खुशी होती है ना, उसको हुर्रा शब्द से प्रकट किया जाता है। तो the players cried out with joy that they, क्योंकि प्लेयर्स ज्यादा है तो दे हो जाएगा, दे हैड, हैव का हैड हो जाएगा, won the match. Present perfect में दिया था और ये पास्ट परफेक्ट हो गया, they have won the match. Clear? Next, अच्छा इसमें जैसे हम लोग क्राइड आउट विद जॉय लिखा है, तो इसमें हम लोग ने जैसे ऊपर लिखा था कि एक्सक्लेम विद सॉरो, है ना, तो ये वो एक्सक्लेम्ड विद भी यूज कर सकते हैं अगर आपको क्राइड ना याद आए वहां पर, तो एक्सक्लेम्ड विद जॉय, है ना, दम देन आउट नहीं होगा, फिर एक्सक्लेम्ड विद जॉय होगा और क्राइड आउट होगा, है ना। इन दोनों में से एक लगाएंगे, या तो क्राइड आउट लगाएंगे या तो एक्सक्लेम्ड लगाएंगे। Next, the saint said boys may God bless you, sign of exclamation, ठीक है ना। साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन से हमने पहचाना Exclamatory सेंटेंस है, ये हमारी रिपोर्टेड स्पीच है जिसमें एक सेंट, एक साधु जो है लड़कों के लिए प्रार्थना कर रहा है, मे गॉड ब्लेस यू, है ना, कि भगवान आपको ब्लेसिंग्स दे, अपने आशीर्वाद दे। द सेंट सेड, ये सेड जो है हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है जो कि पास्ट टेंस में यानी कि अंदर चेंज आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमें सेंटेंस से लग रहा है कि जो सेंट है वो प्रार्थना कर रहा है, तो हम इस सेड को कैसे में चेंज करेंगे, द सेंट प्रेड, है ना, उसने प्रार्थना की, the saint prayed that may God bless you, है ना। तो अब इसको कैसे चेंज करेंगे, दैट गॉड मे का माइट हो जाएगा, माइट ब्लेस द बॉयज। थोड़ा सा इसमें चेंज है, इसको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। The saint said boys may God bless you, यहाँ पर हमको सेंटेंस से लग रहा है, आई एम रिपीटिंग, कि सेंट ने प्रार्थना की लड़कों के लिए, तो हम सेड को प्रेड में कर देंगे। जो भी उसकी भावना थी, यहाँ प्रेयर की भावना थी, क्योंकि हमने पहले पढ़ा Exclamatory सेंटेंस में अपनी फीलिंग्स को दिखाते हैं, भावना को दिखाते हैं। The saint prayed that God may का माइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पास्ट टेंस है तो अंदर चेंज आएगा, मे का पास्ट टेंस माइट होता है, that God might bless the boys, है ना। और गॉड का जी हमेशा कैपिटल ही लिखते हैं हमेशा। Next, he said to them goodbye my friends, यहाँ पर देम जो है माई फ्रेंड्स के लिए कह रहा है, he said to them goodbye my friends, ठीक है। तो goodbye my friends reported speech है और सेड टू हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है जो कि पास्ट टेंस में, ठीक है। तो अब हम जब किसी को गुड बाय कहते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं, हैं गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, आप अपने स्कूल में भी जैसे टीचर्स को करते हैं, अपने बड़े लोगों को करते हैं, तो ये बेड करना कहलाता है, बी ए डी ई, है ना। तो यहाँ पर फीलिंग उसकी बेड करने की है, उसको विश कर रहा है, बेड कर रहा है। तो he said to them, he bade them, said to को यहाँ पर वो विश करने की भावना है, यहाँ पर उसको बेड करने की, B A D E bade माने किसी को गुड मॉर्निंग विश करना, good afternoon, good evening, good night, है ना, ये सब विश करते हैं, गुड बाय, ये सब बेड करना कहलाता है। He bade to his friends, थोड़ा चेंज भी कर सकते हैं, he bade to them, he bade to his friends, sorry, he bade goodbye, goodbye to his friends, ऐसे भी सही है। हम आपको सब तरह के सिखा रहे हैं, किस ढंग से कर देंगे तो वो भी सही माना जाएगा। He said to them goodbye my friends, है ना, यहाँ पर देम हम पहले ही देख चुके हैं कि फ्रेंड्स के लिए, he said to them goodbye my friends, मेरे फ्रेंड्स गुड बाय, तो he bade goodbye to his friends. Next one more sentence, what a fine building it is said the traveller. अब इसमें देखिए ये रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग वर्ब इधर है, सेड द ट्रैवलर, लेकिन इससे मैं परेशान नहीं होना है, आगे लिखा हो या पीछे लिखा हो, हमको अपना जैसे हम लोग करते आए हैं वैसे ही करना है, ठीक है। What a fine building it is, है तो कितनी, जैसे ट्रैवलर ने, किसी यात्री ने किसी बिल्डिंग को देख के कहा व्हाट अ फाइन बिल्डिंग, कितनी अच्छी बिल्डिंग है ये, तो हमको लग रहा है कि वो उस बिल्डिंग को देख के बहुत आश्चर्यचकित हो रहा है। तो सेड द ट्रैवलर का क्या हो जाएगा, द ट्रैवलर को सरप्राइज हुआ है यहाँ पर, ऐसा सेंटेंस पढ़ के लगा, the traveller exclaimed with surprise, exclaim with sorrow जैसे हम लोग ने लिखा था, एक्सक्लेम विद सरप्राइज, कंजंक्शन लगाएँगे that, that it was a fine building, है ना, it was a fine building, क्योंकि ये इज है तो यहाँ पर वॉज हो जाएगा, क्योंकि हमारे ये पास्ट टेंस में था तो फिर यहाँ पर अगला भी अंदर चेंज आना था ना, पास्ट टेंस में होना था, ठीक है। पास्ट इंडेफिनिट, प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट में था तो इसलिए चेंज हो गया। तो the traveller exclaimed with surprise that it was a fine building, ठीक है। यहाँ पर तो एक साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन नहीं लगेगा क्योंकि ये तो उसको सरप्राइज लगा था जब बिल्डिंग को देखा था ट्रैवलर ने, लेकिन ये तो उस ये बात तीसरा जना चौथे को बता रहा है तो वो नॉर्मल बोलेगा, है ना। Thank you.